Hello friends, welcome back in my channel real one Madhu blogger. और आप सब कैसे हो? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे channel real one Madhu blogger में। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे खाने पीने की ऐसी कॉमन चीज़ों के बारे में जो कि डायबिटीज़ के पेशेंट के लिए बहुत ही नुकसानदायक है। डायबिटीज़ एक ऐसी बीमारी है जिसमें हमारे खाने पीने का सीधा असर हमारी ब्लड शुगर पर पड़ता है, इसलिए अपनी डाइट के बारे में सही जानकारी होना हमारे लिए बहुत ही आवश्यक है। ध्यान रखिए, डायबिटीज़ का इलाज केवल दवा तक सीमित नहीं रहना चाहिए, बल्कि हमें अपनी लाइफ स्टाइल और डाइट पर भी पूरा ध्यान देने की ज़रूरत है। वीडियो शुरू करने से पहले जिस फ्रेंड ने मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे मेरी आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो दोस्तों, कुछ खाने के सामान ऐसे होते हैं जो बहुत तेज़ी से हमारे शुगर का लेवल बढ़ा देते हैं। तो वो सामान क्या-क्या है ये आपको पता होना बहुत ही ज़रूरी है। खास करके जो शुगर पेशेंट हैं उन्हें इन चीज़ों के बारे में जानकारी होना बहुत ही आवश्यक है। तो उसमें सबसे पहले आता है मैदा, और इसको रिफाइंड बीट भी बोला जाता है, जो कि आटे से ही बनता है, लेकिन जो मैदा है उसका रूप थोड़ा नुकसानदायक हो जाता है। इसमें है समोसा, जलेबी, पकौड़े, तंदूरी रोटी, कचौड़ी, खस्ता और चिप्स वगैरह, और भटूरे भी आते हैं इसमें। ये सभी चीज़ मैदे से बनती है। अगर जलेबी को हटा दें तो सभी चीज़ें नमकीन हैं। तो मोस्टली लोग ये सोचते हैं कि ये नमकीन है तो ये सब हम खा सकते हैं, जो कि बहुत बड़ी गलतफहमी है। मैदे से भी आपकी शुगर बहुत तेज़ी से बढ़ती है, शुगर लेवल बहुत जल्दी बढ़ जाता है। अगर आपका ज़्यादा दिल कर रहा है तो आप मल्टीग्रेन आटे से बनी ये सब चीज़ें खा सकते हैं, लेकिन मैदा जितना ज़्यादा कम खाएंगे उतना ही आपका शुगर लेवल सही रहेगा। और इसमें दूसरी चीज़ आती है इंस्टेंट नूडल। क्या आप जानते हैं कि नूडल में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है और इसमें न्यूट्रिशियस वैल्यू कुछ भी नहीं होती है, बल्कि ये नुकसानदायक ज़्यादा होती है। आजकल की कंपनी बहुत स्मार्ट है, तो इसमें कुछ हेल्दी आइटम डालने का दावा करती है कि जैसे वेजिटेबल्स डाला है, ये आटा नूडल है, बट ये सब आपको बेवकूफ़ बनाने के तरीके हैं। तो आप नूडल से जितना ज़्यादा से ज़्यादा दूर रहेंगे उतना ही अच्छा है। इसमें फाइबर ना के बराबर होता है और इसमें मैदे की मात्रा बहुत ही अधिक होती है। अगर कंपनी बोल रही है कि आटा नूडल है तो उसमें भी मैदा है। ये सब कुछ आपको सिर्फ बेवकूफ़ बनाने के लिए है। तो आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप नूडल से ज़्यादा से ज़्यादा दूर रहें।
और आती है हमारी ब्रेड। ब्रेड में भी ऐसा बोला जाता है कि ये आटा ब्रेड है तो ये कम नुकसानदायक है, लेकिन ब्रेड नुकसानदायक है, मैदे से बनी होती है और ये बहुत जल्दी शुगर लेवल आपका बढ़ाती है। कभी-कभी आप आटा ब्रेड खा सकते हैं, लेकिन मोस्टली आप ब्रेड को अवॉइड कीजिए। और फिर आता है हमारा मुरमुरा। वैसे तो कैलोरीज़ में कम होता है ये मुरमुरा, इसमें कैलोरीज़ कम होती है, लेकिन ये मुरमुरे डायबिटिक पेशेंट के लिए मना है, ये भी शुगर बढ़ाते हैं आपकी। और फिर आता है इसके बाद आलू, जो कि हम समोसे में, पराठे में और आलू की सब्जी में यूज़ करते हैं। तो इसे आप कम से कम खाएं, इसको अवॉइड ही रखें। अगर आपका आलू ज़्यादा खाने का मन है तो आप हरी सब्जियों के साथ मिक्स करके इसको बनाइए, जिससे उसमें फाइबर होगा तो वो फाइबर आपको फ़ायदा पहुंचाएगा और आलू से होने वाले नुकसान जो होंगे वो कम हो जाएंगे। और आलू में जो आपको पता होना चाहिए कि इसमें कार्बोहाइड्रेट, स्टार्च ये सब बहुत ज़्यादा होता है, तो आप आलू का प्रयोग कम ही करें तो अच्छा रहेगा। और फिर इसके बाद आता है कॉर्नफ्लेक्स। कॉर्नफ्लेक्स को सब लोग बहुत ही हेल्दी मानते हैं, जैसे कि ये ऐड वगैरह में भी यही दिखाया जाता है कि यह बहुत हेल्दी है। तो दोस्तों, इस कॉर्नफ्लेक्स में बहुत ज़्यादा प्रोसेस हुई होती है, जिससे वह नुकसानदायक हो जाता है और जो कि शुगर पेशेंट को बहुत नुकसान करता है। नॉर्मल लोगों के लिए तो वो बहुत हेल्दी है, लेकिन जो शुगर पेशेंट है उनके लिए वो नुकसानदायक हो जाता है। तो आगे इसको खाने से पहले थोड़ा सोच विचार कर लेना, अपने डॉक्टर से पूछ लेना, कंसल्ट कर लेना। इसके बाद आता है दोस्तों हनी। शहद में भी काफ़ी शुगर होती है। नॉर्मल लोगों के लिए तो ये बहुत अच्छा है, बिल्कुल वरदान है, लेकिन जो शुगर वाले मरीज़ हैं उनको सोच समझ के इसका सेवन करना चाहिए। इसके बाद आता है फ्रूट जूस। जब हम फ्रूट्स को जूस के रूप में पीते हैं तो उसमें फाइबर बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, बिल्कुल छान दिया जाता है, जूस सिर्फ लिक्विड हो जाता है, जिससे वह नुकसान करने लगता है। तो फ्रूट जूस पीने से पहले आप एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें कि ये हमारी बॉडी के लिए सही है या नहीं है। वैसे normally fruit juice sugar patient के लिए बहुत ही ख़तरनाक है, तो आप फल खा लें लेकिन जूस से दूरी बनाकर रखें। और इसके बाद आता है साबूदाना। साबूदाना खीर और खिचड़ी में प्रयोग किया जाता है और मोस्टली व्रत के टाइम में इसका बहुत ज़्यादा प्रयोग किया जाता है, क्योंकि इसमें हाई लेवल की कार्बोहाइड्रेट होती है, तो इससे आप दूरी रहेंगे तो अच्छा है। तो दोस्तों, ये जो भी चीज़ें थी वो डायबिटीज़ मरीज़ को जहर की तरह काम करती हैं, तो इनसे आपको बच के रहना है। हेल्दी होने के लिए कुछ नियमों और कुछ डिसिप्लिन का होना बहुत ज़रूरी है, खासकर शुगर पेशेंट के लिए खाने पीने का ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी है। खाने से ही हमारी शुगर घटती है, बढ़ती है। तो अगर आप शुगर पेशेंट हैं तो प्लीज़ अपनी डाइट पर बहुत फोकस करें और जितनी भी जो नुकसानदायक चीज़ें मैंने अभी वीडियो में बताई हैं उनसे दूरी बनाकर रखें। आप कभी-कभी तो उन्हें खा सकते हैं, लेकिन डेली बेसिस पर आप उनका प्रयोग ना करें तो ही अच्छा है। Okay friends, bye bye, thanks for watching.